बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to yummy food by Hina. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज हमारे किचन में बनने जा रहा है बहुत ही मज़ेदार spicy pan fry chicken masala boti. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैन में आधा कप ऑयल शामिल करेंगे। कुटा हुआ लहसुन अदरक शामिल करेंगे एक खाने का चम्मच। लहसुन अदरक को ब्राउन नहीं करना, हल्का सा सौते करने के बाद इसमें चिकन शामिल करेंगे। 300 ग्राम चिकन है जिसको मैंने क्यूब कट कर लिया है। तो व्यूअर्स, अगर आप चैनल पर नहीं हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स आपको मिल सकें। चार से पाँच मिनट चिकन को फ्राई करने के बाद इसमें मसाले शामिल करेंगे। हल्दी शामिल करेंगे एक चौथाई चाय का चम्मच, सुरख मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे एक चौथाई चाय का चम्मच, एक चाय का चम्मच नमक शामिल करेंगे, आप अपने हस्ब ज़रूरत शामिल कीजिएगा। काली मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे आधा चाय का चम्मच। मसाले ऐड करने के बाद चिकन को मज़ीद भूनेंगे। अब हम शामिल करेंगे इसमें टिक्का मसाला आधा खाने का चम्मच, भुना कुटा ज़ीरा शामिल करेंगे आधा चाय का चम्मच और आधा ही चाय का चम्मच इसमें हम गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे। डेढ़ से दो मिनट हम इसकी मज़ीद भुनाई करेंगे और उसके बाद हम इसमें प्याज शामिल करेंगे। प्याज लिए हैं जी दो मीडियम साइज़ के। प्याज हमने फाइनली छोटे छोटे चॉप किए हुए लेने हैं, जिस तरह हम ऑमलेट में शामिल करते हैं प्याज। प्याज ऐड करने के बाद हम इसको दो मिनट मज़ीद भूनेंगे। अब हम इसमें टमाटर शामिल करेंगे। टमाटर मैंने दो लार्ज साइज़ के लिए हैं जिनको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। टमाटर मैंने अच्छी तरह धोकर इनका छिलका उतार लिया था। टमाटर शामिल करने के बाद दो से तीन मिनट मज़ीद इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे। लीमू का रस शामिल करेंगे दो खाने के चम्मच। लीमू के रस से इसका टेस्ट मज़ीद इन्हेंस होगा और जायका बहुत मज़ेदार लगेगा। अब हम इसमें मोटी चॉप की हुई हरी मिर्च शामिल करेंगे जो कि मैंने चार छोटे साइज़ की लिए हैं। हाई फ्लेम पे हम इसको दो से तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे ताकि मसाला यकजान हो जाए और ऑयल छोड़ दे। कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया और हरी मिर्च और स्लाइस्ड कटे हुए अदरक से हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। तो व्यूअर्स, हमारा झटपट pan fry chicken masala boti बनकर तैयार है। पंद्रह से बीस मिनट में ये मसाला बोटी बनकर तैयार हो जाती है। रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा क्योंकि जी जान है तो जहान है। जल्द मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।